हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एमपी बोर्ड Supplementary result के बारे में। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे Supplementry result के बारे में कि क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट कब तक डिक्लेयर किया जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे ग्रेस मार्क्स के बारे में कि आपको ग्रेस मार्क्स मिलेंगे Supplementry result में या फिर नहीं मिलेंगे। और वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे आप अपना रिजल्ट चेक कैसे कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबाएं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रिजल्ट के बारे में कि आपका रिजल्ट कब तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो देखिए, जो आपका मेन एग्जाम का रिजल्ट होता है उसमें कम से कम दो से ढाई महीने लग जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट अपीयर होते हैं और आपका जो सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम होता है और इसका रिजल्ट होता है, इसमें 2020 में अभी 28 टू 29 परसेंट स्टूडेंट अपीयर हुए हैं। तो यहाँ पे आपका रिजल्ट है वो एक महीने के अंदर डिक्लेयर कर दिया जाएगा। मींस आपके जो सप्लीमेंट्री के एग्जाम थे वो कुछ दिन पहले यहाँ पर ख़त्म हो गए थे। अब यहाँ पे आपका रिजल्ट है वो 15 से 20 अक्टूबर के बीच में आने के 100 परसेंट चांसेस हैं और यहाँ पे आपका 15 से 20 अक्टूबर के बीच में रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं ग्रेस मार्क्स के बारे में कि आपको इस रिजल्ट में ग्रेस मार्क्स मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे। तो देखिए, आपको ग्रेस मार्क्स सिर्फ आपके मेन एग्जाम में मिलते हैं, जो आपका मेन रिजल्ट आता है। आपको Supplementry result में कोई भी ग्रेस मार्क्स मिलने वाले नहीं है। अब यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि आप अपना रिजल्ट चेक कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल या फिर क्रोम ब्राउज़र में Mpbse search करना है, जो कि Mpbse की ऑफिशियल वेबसाइट है। अब फर्स्ट लिंक पर आपको क्लिक करना है तो Mpbse की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब इसके बाद आप स्टूडेंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, then इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है और रिजल्ट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आपने रिजल्ट पर क्लिक किया तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अभी तो इसका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया है। जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, जैसे क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट आता है तो higher secondary class twelfth result और यहाँ पे आ जाएगा Supplementry result लिखा, जहाँ पे कोविड नाइन्टीन एग्जाम लिखा हुआ है। इसी तरीके से क्लास ट्वेल्थ टेंथ का रिजल्ट आ जाएगा, इसी तरीके से क्लास ट्वेल्थ का, टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। जैसे कि मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इतने ऑप्शन आ जाएंगे। तो इसके बाद आपको यहाँ पे इस प्रकार से ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, अपना रोल नंबर डालना होगा, एप्लीकेशन नंबर डालना होगा और सबमिट पर क्लिक कर देंगे आप जैसे ही, तो आपका रिजल्ट आपके सामने होगा। तो इस प्रकार से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, चाहे आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो चाहे आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो। I hope video आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को Like करें, हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे।